बिहार के begusarai में आठ साल की बच्ची के साथ दरिंदगी का मामला सामने आया है। वह विजयादशमी का मेला देखने घर से निकली थी। दरिंदे ने चॉकलेट दिलाने के बहाने उसका रेप कर दिया। चकिया थाना क्षेत्र के रूपनगर के जयराम ईट भट्टा के समीप की है। दुष्कर्म करने के बाद वह बच्ची को वहीं छोड़कर फरार हो गया। बदहवास और अस्त व्यस्त हालत में उसे ईट भट्टा के पास सड़क पर मिली। सदर अस्पताल में उसका इलाज कराया जा रहा है, जबकि आरोपी फरार है। पुलिस कानूनी कार्रवाई कर रही है। आप देखना शुरू कर चुके हैं darsh news. मैं हूं दिव्यांशु। चकिया थाना की पुलिस के अनुसार घटना के संबंध में रविवार की देर रात उन्हें सूचना मिली। घटनास्थल पर पहुंच पुलिस ने जब घटना के संबंध में पीड़िता बच्ची से पूछताछ करना चाहा तो उसने कुछ भी नहीं बताया। वहीं घटनास्थल पर मौजूद लोगों ने बच्ची के साथ यौन शोषण होने की बातें कही। पुलिस टीम के द्वारा महिला पुलिस अधिकारी की सहायता से पीड़िता को इलाज और मेडिकल जांच के लिए सदर अस्पताल में भर्ती करवाया गया। घटनास्थल की जांच के लिए एफएसएल टीम को बुलाया गया है। एसपी मनीष कुमार ने इस घटना को गंभीरता से लेते हुए अनुमंडल पुलिस अधिकारी सदर टू के नेतृत्व में चकिया थाना की पुलिस टीम के द्वारा मामले की जांच कर बदमाशों की पहचान कर विधि सम्मत कार्रवाई करने की बातें कही है। घटना की गंभीरता को देखते हुए सदर डीएसपी टू भास्कर रंजन के नेतृत्व में चकिया थाने की पुलिस ने पूरी टीम के साथ सदर अस्पताल पहुंचकर परिजनों से पूछताछ की। घटना के बारे में विस्तृत जानकारी ली गई। एफएसएल की टीम भी घटनास्थल पर पहुंची और पूरे मामले की जांच पड़ताल के लिए जरूरी नमूने कलेक्ट किए। परिजनों ने बताया कि वह अपने पिता के साथ और बहन के साथ रात मेला देखने गई थी। इसके बाद वह वापस नहीं लौटी। इस मामले में जांच टीम को लीड कर रहे डीएसपी भास्कर रंजन ने बताया कि इस घिनौने कांड के आरोपी की पहचान के लिए इलाके में लगे सीसीटीवी फुटेज की जांच की जा रही है। जल्दी ही बदमाशों की पहचान कर गिरफ्तार किया जाएगा। फिलहाल बच्ची का इलाज चल रहा है। जब पुलिस ने बच्ची को अस्पताल पहुंचा दिया तब जाकर परिजनों को जानकारी मिली। माता-पिता अस्पताल पहुंचकर बच्ची का इलाज करवा रहे हैं। तो बड़ा सवाल खड़ा होता है कि आखिर कानून व्यवस्था और इसके अलावा जो मानसिकता है लोगों की वो कैसी हो गई है, कितनी घिनौनी हो गई है। दुर्गा पूजा पर नाबालिग से रेप, और माँ-बाप को भी तब जानकारी मिलती है जब पुलिस बच्ची को लेकर अस्पताल पहुंचती है। बहुत ही दुखद है, बहुत ही शर्मनाक है। फिलहाल के लिए इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। देखते रहें darsh news.